हेलो एवरीवन, इससे पहले वीडियो में जो हमने चैप्टर पढ़ा था लालच, इससे जो रिलेटेड क्वेश्चन आंसर हैं आज हम उनको पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला है हमारा मानी याद कीजिए, ठीक है, यानी कि आपको मीनिंग याद करना है। अमृत, तो इसका मीनिंग होता है आब हयात, वो पानी जिसके पीने से मौत नहीं आती। देखिए आब हम बोलते हैं पानी को, ठीक है, और हयात का मतलब होता है ज़िंदगी, यानी कि ज़िंदगी का पानी, वो पानी जिसके पीने से मौत नहीं आती। मुसाफत यानी कि फासला, मुजर्रब यानी कि आजमाया हुआ, ज़ाइल होना यानी कि मिट जाना, ख़त्म हो जाना। जमा पूंजी, वो दौलत जो बचा कर रखी जाए, इकट्ठी करके रखी जाए। गिरानी भारीपन, बादले नाख्वास्ता ना चाहते हुए, ठीक है। मेहमान नवाजी यानी कि मेहमान की खातिरदारी। कीमियागरी सोना बनाने का अमल, सोना बनाने का काम, उसको बोलते हैं कीमियागरी। नादारों, नादारों, नादार की जमा जिसके पास कुछ ना हो, मुफलिस हो, गरीब हो। मुहसिन एहसान करने वाला। संग दिल, पत्थर दिल, बेरहम। ओझल यानी कि गायब, ठीक है। आगे है आपका सोचिए और बताइए, ठीक है, ये आपके कुछ क्वेश्चन हैं, आपने जो चैप्टर पढ़ा है उससे आपको इसका इसके आंसर देना है। तो क्वेश्चन नंबर वन है, मशकूब, मशकूब को अजनबी मुसाफिर पर क्यों रहम आया? तो देखिए मशकूब को अजनबी मुसाफिर पर इसलिए रहम आया कि जब मुसाफिर, जब मशकूब हस्ब मामूल, ठीक है, हर दिन की तरह एक दिन चक्कर लगा रहा था, तो शाम तक उसका कुछ नहीं बिका, ठीक है, कुछ नहीं बिका। तो उसने देखा कि एक दूर खड़ा मुसाफिर है। जब वो उसके पास गया तो उसने आवाज़ लगाई कि मेरा ठंडा पानी पियो, प्यास बुझाओ, थकान दूर भगाओ। जब उसने ये अपनी ख़ास आवाज़ लगाई तो मुसाफिर ने कहा, ठीक है, मुसाफिर ने कहा कि भाई मुसाफतें तय करते करते ख़ुद ही एक सफ़र बन गया हूँ, इस वक्त भी बहुत दूर से आ रहा हूँ, थक कर चूर हो गया हूँ, प्यास बहुत लग रही है, मगर क्या करूँ, मेरे पास पैसे नहीं हैं। जब ये बात मुसाफिर ने मशकूब से कही तो उसको मशकूब को मुसाफिर पर रहम आ गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू है, मुसाफिर ने मशकूब को क्या हिदायत दी? तो देखिए जब मुसाफिर जब मशकूब को मिला तो उसने फ्री में पानी पिलाया और इसको एक रात अपने घर ठहरने की इजाज़त भी दी। तो उसने इनाम के तौर पर एक मुजर्रब नुस्खा बताया, ठीक है, और उसको एक किताब दी और फिर उसने एक हिदायत की, ठीक है, उस नुस्खे की तैयारी की किताब दी और फिर उसको एक हिदायत की कि आप जब ये दवा दें, ठीक है, तो किसी भी गरीब आदमी को, किसी भी गरीब आदमी से आप इसके पैसे ना लें। ये हिदायत की थी मुसाफिर ने मशकूब को, ठीक है, वो मुजर्रब नुस्खा बताते हुए कि किसी भी गरीब आदमी से आप दवा की कीमत ना लें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, मशकूब हकीम, मशकूब हकीम मशकूब कैसे बना, यानी कि जो मशकूब था वो हकीम मशकूब कैसे बना। तो देखिए, जब वो मुजर्रब नुस्खा, ठीक है, जब मुजर मुजर्रब नुस्खा जब वो लोगों को दवा देने लगा, ठीक है, उसने दवा तैयार की जो किताब में दर्ज थी, फिर उसने मरीज़ों का इलाज करना शुरू कर दिया। शुरुआत में तो लोगों को यकीन नहीं होता था दवा के मशकूब की दवा में इतना ज़बरदस्त असर होगा, लेकिन जैसे जैसे मरीज़ों को, ठीक है, मरीज़ों मरीज़ों को इसकी दवा से शिफा होने लगी, उनकी तादाद बढ़ती गई, लोग शिफा खाने पर मरीज़ों का हुजूम रहने लगा, ठीक है, लोगों का लोगों की भीड़ रहने लगी शिफा खाने पर, तो लोग उसको मशकूब को हकीम मशकूब से मुखातब करने लगे, हकीम मशकूब वो बन गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर है, दवाओं का असर क्यों ज़ाइल हो गया। तो देखिए, जो मुसाफिर ने जो दवा मुजर्रब नुस्खा बताया था, ठीक है, तो उसने एक हिदायत भी की थी कि आप किसी भी गरीब आदमी से पैसे ना लें। तो जब दवा देते देते काफ़ी दिन हो गए मशकू हकीम मशकूब को, तो उसने सोचा कि मैं मुफ्त में गरीबों को दवा देकर मैंने बहुत बड़ी गलती की है, ठीक है। तो अगले ही दिन उसने ये फ़ैसला किया कि मैं अब किसी गरीब आदमी को दवा नहीं दूंगा फ्री में। अगले दिन एक बेहद गरीब आदमी फटे पुराने कपड़े पहने हुए अपने बच्चे को लेकर आया और उसने उसकी दवा मांगी। तो हकीम मशकूब ने दवा ले, लेने से पहले उससे दवा की फ़ीस तलब की, ठीक है, फ़ीस मांगी। उस गरीब ने अपनी मजबूरी बयान कर दी, ठीक है, लेकिन हकीम ने उसकी बेकसी पर गौर ना किया। गरीब बेचारा रोने लगा और बोला, हकीम साहब यकीन मानिए मेरे पास एक फूटी कौड़ी भी नहीं है, खुदा के लिए मेरे बच्चे की जान बचा लीजिए, ये मेरा इकलौता बच्चा है। हकीम साहब खुदा के वास्ते। हकीम मशकूब गुस्से में लाल पीले होकर चिल्लाए, निकल जाओ यहाँ से, यहाँ कोई खैरात नहीं बट रही है, जो मुंह उठाए खाली हाथ चले आते हो, भागो यहाँ से वरना। तो जब इन्होंने ये बात कही तो गरीब बेचारा रोता हुआ वापस चला गया और उसी के साथ हकीम की दवाओं का असर भी ज़ाइल हो गया, असर भी ख़त्म हो गया, क्योंकि मुसाफिर ने ये हिदायत की थी कि आप किसी भी गरीब आदमी से पैसे ना लें, और हकीम मशकूब ने गरीब आदमी से पैसे मांगे तो उसकी दवाओं का असर भी ज़ाइल हो गया।
क्वेश्चन नंबर फाइव है, सांडनी सवार ने मशकूब को अपने बारे में क्या बताया? यानी कि जो सांडनी सवार मुसाफिर था उसने अपने बारे में मशकूब को क्या बताया? तो देखिए हस्ब मामूल, ठीक है, रोज़ की तरह वो सड़कों पर, शहर की सड़कों पर चक्कर लगा रहा था, तो उसने देखा कि एक सांडनी सवार को देखा, ठीक है। मशकूब उसकी तरफ जब बढ़ा, मशकूब जब उसकी तरफ बढ़ा तो मुसाफिर ने कहा, मशकूब भाई, मैं अब वो अपने बारे में बता रहा है कि मैं बेयार बेमददगार हूँ, यानी कि ना तो मेरा कोई हमसफ़र है, ना तो मेरा कोई यार है और ना ही कोई मेरा मदद करने वाला है, ठीक है, ना ही मेरा कोई मदद करने वाला है, मैं बेयार हूँ और बेमददगार हूँ और ना ही रहने का कोई ठिकाना है। ये सांडनी सवार ने मशकूब को अपने बारे में बताया। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, कीमती किताब पत्थर में क्यों तब्दील हो गई? ठीक है, तो देखिए जब वो सांडनी सवार जब मुसाफिर जब मशकूब के यहाँ एक रात ठहरा तो इनाम के तौर पर उसने एक किताब दी, ठीक है, और उसने कहा कि मेरे पास और कुछ तो नहीं है, बस यही है और इसमें सोना बनाने का अमल है, ठीक है, सोना बनाने का कीमियागरी है, सो मेरे पास कीमियागरी है, यानी कि सोने बना सोना बनाने का अमल है, राज है, वो मैं आपको बता दूंगा। उसने किताब दी और वो उसमें लिखा हुआ था सोना बनाने का अमल, ठीक है, अमल उसमें लिखा हुआ था सोना बनाने का। तो जब उन्होंने उसी रात में मशकूब ने और मुसाफिर ने दोनों ने मिलकर कुछ सोने की ईंटें बनाई, तो मुसाफिर तो सुबह को चला गया, लेकिन मशकूब दिल दिल ही दिल में सोचने लगा कि अगर मेरी इन सोने की ईंटों के बारे में, ठीक है, मेरी सो, सीनो सोने की इन ईंटों के बारे में किसी को पता चल गया तो वो इसे चुरा लेगा, ठीक है, और अगर मैं ये सोना गरीबों में बांट दूंगा तो मैं खुद दौलतमंद कैसे बनूंगा। लालच ने एक बार फिर उसकी अक्ल पर पर्दा डाल दिया। फिर उसने ये फैसला किया कि मैं अपना माल बिल्कुल भी किसी को नहीं दूंगा, मैं खुद अमीर बनूंगा, लोग मेरी इज्जत करेंगे, मैं ठाठ से रहूँगा, मैं अपना सोना बेकार नहीं लुटाऊंगा, किसी को नहीं दूंगा। जब उसने ये फैसला किया, ठीक है, जब उसने ये फैसला किया कि वो अपना सोना किसी गरीब मोहताज किसी को नहीं देगा, तो वो कीमती किताब पत्थर में बदल गई, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, मुसाफिर ने मशकूब ने मुसाफिर से मशकूब ने गिड़गिड़ाकर क्या कहा? तो देखिए जब उसके मशकूब के वैसे ही दिन आ गए, ठीक है, जब सोने ईंटें सोने की ईंटें वगैरह जब ख़त्म हो गई, उसके वैसे ही दिन जब फिर से आ गए, तो वो सड़कों पर चक्कर लगा रहा था, हस्बे मामूल हर दिन की तरह वो चक्कर लगा रहा था। तो उसने फिर मशकूब ने, ठीक है, फिर मशकूब से मुसाफिर ने, एक मुसाफिर ने मशकूब से कहा, मुझे पहचानते नहीं, इससे पहले दो बार हम मिल चुके हैं। पहली बार मैंने तुम्हें एक लाजवाब दवा की तैयारी का नुस्खा बताया था, मगर लालच में आकर तुमने गरीबों को भी ना बख्शा और उन नादारों से दवा के मुंह मांगे दाम वसूल करने पर तुल गए। ठीक है, तो अब ठीक है, मुसाफिर से अब वो कहता है मशकूब, अरे मशकूब ये सुनकर गिड़गिड़ाने लगा और वो कहने लगा मुसाफिर से कि मेरे मोहसिन मुझे माफ़ कर दीजिए, आइंदा कभी ऐसी गलती नहीं करूँगा। लालच और ख़ुद गर्जी ने मुझे अंधा कर दिया था और मुझे देश के गरीबों से बेगाना बना दिया था। ए अजीम इंसान, मुझे माफ़ कर दी कर दीजिए। ठीक है, मुसाफिर से ये मशकूब ने गिड़गिड़ा कर कहा। क्वेश्चन नंबर एट है, बू अली सीना कौन थे? बू अली सीना कौन थे और उन्होंने मशकूब से क्या कहा? तो बू अली सीना, ठीक है, बू अली सीना पुराने ज़माने के एक मशहूर हकीम थे, ठीक है, और साइंसदां थे, साइंस जानने वाले थे, ठीक है, और उनका पूरा नाम बू अली हुसैन, ठीक है, उनका पूरा नाम बू अली हुसैन बिन अब्दुल्ला बुखारी उनका पूरा नाम था, ठीक है। और इन्होंने आगे कहा है, और उन्होंने मशकूब से क्या कहा? तो उन्होंने मशकूब से कहा, मुसाफिर ने, ठीक है, यानी कि बू अली सीना ने कहा, अब मुझे अच्छी तरह पहचान लो, लोग मुझे बू अली सीना कहते हैं, मेरी अपनी ज़िंदगी गरीबों और मोहताजों के लिए वक्फ़ है, मगर तुम्हारी संग दिली, ठीक है, मगर तुम्हारी संग दिली ने मेरी मेहनत पर पानी फेर दिया और कीमती किताबों को कीमती किताबों को पत्थर किताबों को पत्थर बना दिया। अब ये पत्थर फिर से कीमती किताबों में उस वक्त तक नहीं बदल सकते जब तक कि तुम जैसे संग दिल लोग अपनी ज़िंदगी अपनी ज़िंदगी गरीबों और मोहताजों गरीबों और मोहता गरीबों और मोहताजों की भलाई के लिए वक्फ़ ना कर दें। जो भी शख्स ऐसा करेगा उसके दिल की गर्मी इन पत्थरों को पिघला सकेगी। इल्म और अक्ल इल्म और अक्ल सोने से नहीं ख़रीदे जा सकते, बल्कि सोना हासिल करने के लिए इल्म और अक्ल के साथ साथ दर्दमंद दिल भी पैदा करना पड़ता है। ये कहकर बू अली सीना नज़रों से ओझल हो गए। ये बू अली सीना ने मशकूब से कहा था। ठीक है, ये हो गए आपके क्वेश्चन आंसर। आगे है नी, नीचे लिखे हुए लफ्ज़ों को अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए, यानी कि नीचे कुछ वर्ड्स हैं उनको आपको अपने सेंटेंस में यूज़ करना है। मुजर्रब, ठीक है, तो मैं इसका एक जुमला बनाता हूँ कि मुसाफिर ने मशकूब को एक मुजर्रब नुस्खा दिया, ठीक है, मुसाफिर ने मशकूब को एक मुजर्रब नुस्खा दिया। आगे है बादले नाख्वास्ता, ठीक, इसको भी, इसका भी आपको एक जुमला बनाना है कि बादले नाख्वास्ता, कि खालिद ने बादले नाख्वास्ता पढ़ाई की, ठीक है, कि खालिद ने ना चाहते हुए भी पढ़ाई की, ठीक है, यानी कि खालिद ने दिल से ना चाहते हुए भी पढ़ाई की। आगे है कीमियागरी, इसका भी हमको एक जुमला बनाना है कि कीमियागरी एक अच्छा हुनर है, ठीक है, यानी कीमियागरी एक अच्छा काम है। मरबी, तो मरबी का मीनिंग होता है तरबियत देने वाला, ठीक है, तरबियत देने वाला, तो यानी कि जो सिखाने वाला होता है उसी को बोलते हैं तरबियत देना। तो इसके हमें एक, हमको एक जुमला बनाना है कि उस्ताद एक अच्छा मरवी है, उस्ताद एक अच्छा मरवी है, यानी कि उस्ताद एक अच्छा तरबियत देने वाला है। आगे है जमा पूंजी, ठीक है, इसका भी हमको एक जुमला बनाना है। तो हम इसका एक जुमला बनाते हैं कि लोगों की जमा पूंजी ख़त्म हो जाती है, यानी कि इकट्ठी की हुई दौलत लोगों की खर्च हो जाती है, ख़त्म हो जाती है। ओझल, हमको इसका भी एक जुमला बनाना है, तो हम इसका एक जुमला बनाते हैं। ओझल का माना होता है गायब होना, ठीक है, कि सुबह को सितारे ओझल हो जाते हैं, सुबह को सितारे ओझल हो जाते हैं, सुबह को सितारे गायब हो जाते हैं। मिस्कीन यानी कि मुफलिस गरीब, हमको इसका भी एक जुमला बनाना है कि मिस्कीनों की हमको मदद करना चाहिए, यानी कि जो गरीब लोग हैं उनकी हमको मदद करना चाहिए, ठीक है। ये हो गए आपके नीचे लिखे हुए लफ्ज़ों को अपने जुमलों में इस्तेमाल करना। आगे है इन लफ्ज़ों के मुतज़ाद लिखिए, यानी कुछ वर्ड्स हैं इनके आपको अपोजिट लिखना है। तंदुरुस्त, ठीक है, तो इसका अपोजिट होगा कमज़ोर। अजनबी, तो इसका मतलब होता है ना जानने वाला, तो इसका अपोजिट होगा जानने वाला, ठीक है। खुशहाल, इसका अपोजिट होगा बदहाल, खुशहाल यानी कि अच्छे हाल वाला और बदहाल यानी कि बुरा हाल वाला। मुस्तहिक, ठीक है, तो इसका अपोजिट होता है गैर मुस्तहिक, ठीक है, यानी कि जो किसी चीज़ के लायक हो और गैर मुस्तहिक जो किसी चीज़ के लायक ना हो। नादार, इसका अपोजिट होगा दार, ठीक है, नादार यानी कि इसका अपोजिट दार। आगे मुहावरे हैं, ठीक है, मुहावरों को अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए, ठीक। मुहावरा है अक्ल पर पर्दा पड़ जाना, अक्ल का जाते रहना, तो इसका हम एक जुमला बनाते हैं कि मशकूब की अक्ल पर पर्दा पड़ गया, ठीक है, यानी कि मशकूब की अक्ल जाती रही, ठीक है। नशा हिरन होना, खालिद का नशा हरण हो गया, ठीक है, यानी कि खालिद का नशा सारा उतर गया, ठीक। पत्थर पिघलाना, पत्थर पिघलाना एक बहुत बड़ा हुनर है, यानी कि मुश्किल काम को आसान कर देना ये भी एक बहुत अच्छा हुनर है, बहुत अच्छा काम है, ठीक है। थक कर चूर होना, ये भी आपका एक मुहावरा है, इसका भी आपको एक जुमला बनाना है कि मैं चलते चलते थक कर चूर हो गया, यानी कि मैं चलते चलते बहुत ज़्यादा थक गया, ठीक है। इसका भी आपको ये जुमला बनाना है मुहावरों के। सही लफ्ज़ों के सही जुमलों पर सही और गलत पर गलत का निशान लगाएं, ठीक है। ये कुछ आप इन्होंने लाइनें लिखी हैं, ये कुछ तो होंगी गलत और कुछ होंगी सही, तो वो आपको देखकर इसमें आपको निशान लगाना है। तो पहली लाइन जो है वो है, पेशे की निस्बत से लोग उसे मशकूब कहकर पुकारते थे, ठीक है, तो ये आपका ठीक है। मैं जिस पर हरे कलर का टिक लगाऊंगा, ग्रीन कलर का, तो वो सही होगा और जिसको मैं छोड़ दूंगा वो गलत, ठीक है। कि पेशे की निस्बत से लोग उसे मशकूब कहकर पुकारते थे। दूसरी लाइन है, मशकूब, मशकूब को अजनबी मुसाफिर पर रहम आ गया, तो ये भी आपका ठीक है, ठीक। और तीसरी लाइन है, मुसाफिर ने मशकूब को मुजर्रब नुस्खा नहीं दिया, तो ये गलत है, तो मैं इसको छोड़ देता हूँ। मुसाफिर ने मशकूब को मुजर्रब नुस्खा नहीं दिया, बल्कि वो है मुसाफिर ने मशकूब को एक मुजर्रब नुस्खा दिया, ठीक। चौथी लाइन है आपकी, नुस्खा पाकर, नुस्खा पाकर भी मशकूब सड़कों पर पानी बेचता रहा, तो मैं इस पर भी टिक नहीं लगाऊंगा क्योंकि ये गलत है। नुस्खा पाकर भी मशकूब सड़कों पर पानी बेचता रहा, ये है आपका गलत। और आपकी पांचवी लाइन है, मशकूब की दवाएं असर वाली नहीं थी, तो ये भी गलत है, मैं इसको भी छोड़ दूंगा। और छठी लाइन है, लोग मशकूब के नाम से मुखातब करने लगे, तो ये ठीक है, मैं इस पर आपका निशान लगा दूंगा, टिक लगा दूंगा, ठीक है। लोग मशकूब के नाम से मुखातब करने लगे, ठीक। और सातवीं लाइन है, एक दिन एक गरीब आदमी अपने बीमार बच्चे की दवा लेने आया, ये भी ठीक है, तो मैं इस पर निशान लगा दूंगा, ठीक। और आठवीं लाइन है, मशकूब के, मशकूब की नुस्खे वाली किताब गायब हो गई, ये भी ठीक है, है ना। और नवी लाइन है आपकी, अजनबी मुसाफिर बू अली सीना थे, ये भी ठीक है, है ना, कि जिस पर मैंने हरे कलर का टिक लगाया है वो ठीक है और जिसको छोड़ दिया है वो गलत है। कि आपकी जो पहली लाइन है ये ठीक है, है ना, पेशे की निस्बत से लोग उसे मशकूक कहकर पुकारते थे, तो ये ठीक है। दूसरी लाइन भी आपकी ठीक है।
और तीसरी जो लाइन है वो गलत है तो मैं इसको छोड़ दूंगा। चौथी लाइन भी आपकी गलत है, है ना। और पांचवी लाइन ये भी गलत है तो मैं इसको भी छोड़ दूंगा। छठी लाइन, लोग मशकूब के नाम से उसे मुखातब करने लगे, तो ये ठीक है। और आगे है, एक दिन एक गरीब आदमी अपने बीमार बच्चे की दवा लेने आया, ये भी ठीक है। और आठवीं लाइन के मशकूब की नुस्खे वाली किताब गायब हो गई, है ना। सातवीं लाइन जो है ये भी आपका ठीक है, आठवीं लाइन भी आपकी ठीक है। और जो नवी लाइन है, अजनबी मुसाफिर बू अली सीना थे, तो ये भी ठीक है, है ना। जिस जिस पर मैंने हरे कलर का टिक लगाया है वो ठीक है। आगे है अमली काम, ठीक है, आपको इस काम पर अमल करना है। कौन सा काम? कि इस कहानी को मुख्तसर यानी कि थोड़े से थोड़े से मुख्तसर तौर पर अपने लफ्ज़ों में लिखिए, यानी कि ये जानना चाहते हैं कि ये कहानी में इन्होंने क्या बताया है, आप इस कहानी को थोड़े से लफ्ज़ों में लिखिए। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ, ठीक है, कि एक मशकूब था। हम शुरू करते हैं लालच। लालच की ये कहानी है। एक मशकूब था जो अमृत बेचा करता था, ठीक है, आब हयात की तरह पानी बेचा करता था मश्क में लेकर, ठीक है। और वो हस्ब मामूल एक दिन वो मश्क मश्क में लेकर पानी बेच रहा था, तो उसको एक मुसाफिर दिखाई दिया। तो वो मुसाफिर के पास गया और उसने आवाज़ लगाई। तो मुसाफिर कहने लगा कि मैं बहुत थका हुआ हूँ, मेरे पास पानी पीने के लिए पैसे नहीं हैं। तो मुसाफिर मशकूब को उसके मुसाफिर के ऊपर रहम आ गया, तो उसने उसको फ्री में पानी भी पिलाया और एक रात ठहरने की घर में अपने घर पर इजाज़त भी दी, ठीक है। जब वो रात में ठहरा तो उसने एक मुजर्रब नुस्खा बताया, एक किताब दी, हिदायत की कि किसी गरीब आदमी से उसकी दवा के कीमत ना लेना, है ना। तो वो चला गया। जब वो मशकूब फिर वो मशकूब धीर द उसने सड़कों पर पानी बेचना बंद कर दिया, बल्कि वो हकीम बन गया, ठीक है। दवा बेचते बेचते उसकी दवाएं असर करने लगी, तो वो हकीम मशकूब के नाम से मशहूर हो गया। जब वो ज़्यादा पैसे कमाने लगा तो लालच ने उसे बहका दिया, लालच ने उसे बहका दिया। तो वो ये सोचने लगा कि मैंने गरीबों को मुफ्त में दवा देकर बहुत बड़ी गलती की है। फिर उसने फैसला किया कि वो किसी गरीब को फ्री में दवा नहीं देगा। अगले ही दिन एक गरीब आदमी आया अपने बच्चे को लेकर दवा लेने, तो उसने उसने बहुत मजबूरी अपनी बताई, बहुत कुछ अपने बारे में बताया, लेकिन हकीम मशकूब को उसके ऊपर रहम नहीं आया और फिर उसने लौटा दिया। जब वो गरीब गरीब बेचारा जब वो लौटा तो हकीम मशकूब की जो दवाएं थीं तो उनका असर भी चला गया। जब वो असर चला गया तो क्या जब उसने किताब देखी तो वो किताब भी गायब हो चुकी थी, हाफजा भी जवाब दे चुका था, ठीक है। तो जब उसने जमा पूंजी थी उसकी वो सब जब ख़त्म हो गई, फिर घर भी नीलाम हो गया।
फिर घर भी नीलाम हो गया। फिर से वो पानी बेचने लगा। फिर हस्ब मामूल जब वो पानी बेचा करता था तो एक दिन उसे एक सांड सांडनी सवार मुसाफिर दिखाई दिया। जब वो उसके पास गया तो मुसाफिर ने बताया कि वो बेयार है, मदद उसका कोई उसका कोई यार नहीं है, है ना, उसका हमसफ़र नहीं है और उसका कोई मददगार भी नहीं है। ठीक है, तो उसने उसके पानी पिलाया। फिर उसने चाहते हुए भी अपने ना चाहते हुए भी फिर भी उसने अपने घर पर एक रात ठहरने के लिए ठहरने की उसको इजाज़त दी। जब उसने ठहरने की इजाज़त दी तो उसने ऐसी मेहमान नवाजी की कि मुसाफिर ने उसको एक कीमियागरी का कीमियागरी बताई, ठीक है, और एक किताब दी जिसमें सोना बनाने का अमल था। तो उसी उसी रात में मुसाफिर और मशकूब ने दोनों ने मिलकर किताब से सोने की ईंटें बनाई, ठीक है, सोने की ईंटें बनाई। सुबह को ही मुसाफिर अपने मुसाफिर चला गया और जो मशकूब था वो ये सोचने लगा कि अगर मेरे सोने के बारे में लोगों को पता चल गया तो वो इसको चुरा लेंगे, और अगर मैं ये सोना गरीबों में बांटता हूँ तो मैं ख़ुद दौलतमंद नहीं बन सकूँगा। फिर उसने फ़ैसला किया और उसकी अकल पर पर्दा पड़ गया कि वो ये सोना किसी को बिल्कुल भी नहीं देगा, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं देगा, बल्कि वो ख़ुद अमीर बनेगा और वो अपने ठाठ से रहेगा, लोग उसकी इज़्ज़त करेंगे, ठीक है। जब उसने फिर उसने कहा कि मैं ये सोना किसी को भी नहीं दूंगा, किसी पर भी नहीं लौटाऊंगा। तो जब ये सोना नहीं लौटाऊंगा, जब उसने ये फ़ैसला किया तो फिर धीरे धीरे उसकी सोने की ईंटें जब ख़त्म हो गई तो उसने किताब को देखा तो किताब पत्थर में बदल चुकी थी, ठीक है, पत्थर में पत्थर हो चुकी थी किताब। और फिर ये वो ये देख कर अपने होश में आ गया। जब वो कीमती किताब पत्थर में बदल चुकी है, फिर उसे मुस्तकबिल की फ़िक्र हुई, ठीक है, उसने सोचा कि आने वाला ज़माना है, अब मैं इसको कैसे काटूंगा। फिर उसकी एक चीख निकली और फिर वो बेहोश होकर ज़मीन पर गिर पड़ा। वक्त गुजरता गया, एक दिन वक्त गुजरता गुजरता गया। एक दिन हस्ब मामूल जब वो मश्क उठाए चक्कर लगा रहा था तो एक घोड़ एक घोड़े सवार मुसाफिर को उसने देखा। तो जब वो उसके पास गया तो मुसाफिर ने कहा कि अरे मशकूब, मुझको मुझको पहचानते हो? हम दो बार मिल चुके हैं। पहली बार मैंने तुम्हें एक ज़बरदस्त लाजवाब दवा का नुस्खा बताया था, ठीक है, दवा की दवा की तैयारी का नुस्खा बताया था दो, मगर लालच में आकर तुमने गरीब और गरीबों को भी ना बख्शा और नादारों से दवा के मुंह मांगे दाम वसूल करने पर तुल गए, ठीक है। जब उसने मशकूब ने यह बात सुनी तो फिर वो गिड़गिड़ाने लगा कि गिड़गिड़ाने लगा कि मेरे मोहसिन मुझसे मुझे माफ़ कर दीजिए, आइंदा आने वाले ज़माने में कभी भी मैं ऐसी गलती नहीं करूंगा। लालच ने मुझे, खुदगर्जी ने मुझे अंधा कर दिया था, मुझे देश के गरीबों को गरीबों से बेगाना कर दिया था। ए अजीम इंसान, मुझे माफ़ कर दीजिए। फिर मुसाफिर ने कहा, जो बू अली सीना थे, उन्होंने कहा कि अब मुझे अच्छी तरह पहचान लो, लोग मुझे बू अली सीना कहते हैं। मेरी पूरी ज़िंदगी गरीबों और मोहताजों के लिए वक्फ़ का है।
मगर तुम्हारी जो संग दिली है इसकी वजह से मेरी मेहनत पर पूरा पानी फिर गया, मेरी पूरी मेहनत पर पानी फिर गया, ठीक है। और जब और ये ये किताबें, कीमती किताबें पत्थर में तब्दील हो गई और ये अब जब तक नहीं बदल सकती जब तक कि तुम जैसे लोग संग संग दिल लोग अपनी ज़िंदगी गरीबों और मोहताजों की भलाई के लिए वक्फ़ ना कर दें। जो भी शख्स ऐसा करेगा, जो भी आदमी ऐसा करेगा, उसकी जो दिल की गर्मी है वो इन पत्थरों की पत्थरों को पिघलाएगी। इल्म और अक्ल इल्म और अक्ल सोने से नहीं ख़रीदे जा सकते, बल्कि सोना हासिल करने के लिए इल्म और अक्ल के साथ साथ दर्दमंद दिल दर्दमंद दिल भी पैदा करना पड़ता है, ठीक है। ये कहकर बू अली सीना नज़रों से गायब हो गए, ठीक है। ये आपको मुख्तसर तौर पर ये कहानी लिखना है, यह है आपका अमली काम, ठीक है। ये थोड़ा लंबा है लेकिन आपको इस किताब से मुख्तसर करके लिखना है। आगे है पढ़िए, समझिए और लिखिए, ठीक। क्या पढ़ना है, क्या समझना है और क्या लिखना है, देखते हैं। मुसाफिर का मतलब है सफ़र करने वाला। मुसाफ मुसाफिर यानी कि ये इसमें फ़ाइल है, ठीक है। मुसाफिर का मतलब है सफ़र करने वाला, ये इसमें फ़ाइल है यानी कि ऐसा इसम जिससे किसी काम के करने का पता चले, इसमें फ़ाइल कहलाता है। दर्ज ज़ैल के दर्ज ज़ैल को इसमें फ़ाइल में बदल कर लिखिए, ठीक है। यानी कि ये कॉलम है, इसमें कुछ जुमले हैं, ठीक है। जैसे तलब करने वाला, ठीक है, जो मांगने वाला होता है, शायर, शेर कहने वाला, शुक्र अदा करने वाला, इबादत करने वाला, हिफ्ज़ करने वाला, ठीक है। तो ये सब जो आपके ये जो कॉलम में ये कुछ लफ्ज़ हैं, ठीक है, कुछ वर्ड्स हैं, इनको आपके आप आपको इसमें फ़ाइल बनाना है, ठीक है। तो मैं तलब करने वाला, इसका एक इसमें फ़ाइल बनाता हूँ तालिब, इसका इसमें फ़ाइल होगा तालिब। और शेर कहने वाले का इसमें फ़ाइल होता है शायर, ठीक है, शायर इसमें फ़ाइल होता है शेर कहने वाले का। शुक्र अदा करने वाले का इसमें फ़ाइल होता है शाकिर, ठीक है, शाकिर इसमें फ़ाइल होता है शुक्र अदा करने वाले का। इबादत करने वाले का इसमें फ़ाइल होता है आबिद, आबिद इसमें फ़ाइल होता है इबादत करने वाले का। हिफ्ज़ करने वाले का इसमें फ़ाइल होता है हाफिज़, ठीक है, हिफ्ज़ करने वाला इसके इसमें फ़ाइल होगा हाफिज़। तलब करने वाला यानी कि तालिब, और शेर कहने वाला यानी कि शायर, शुक्र अदा करने वाला शाकिर, इबादत करने वाला आबिद, हिफ्ज़ करने वाला हाफिज़, ठीक है। ये सब हैं इसमें फ़ाइल। आगे है गौर करने की बात, ये आपके हर चैप्टर में आती है और इसमें भी आई है।
ये बड़ी दिलचस्प कहानी है, यानी कि जो आपने कहानी पढ़ी है ये बहुत दिलचस्प कहानी है, बहुत मज़ेदार कहानी है। इसको पढ़ने के बाद बच्चों तुम्हें गौर करना चाहिए कि लालच बड़ी बुरी बला है। लालच की वजह से इंसान हमेशा नुकसान उठाता है, जैसा कि उस इस कहानी में मशकूब ने उठाया। अगर वो मुसाफिर के कहने पर अमल करता रहता तो ख़ुद भी फ़ायदे में रहता और अल्लाह के बंदे भी उससे फैज़ पाते रहते, फैज़ पाते रहते यानी कि फ़ायदा हासिल करते रहते। मुसाफिर बू अली सीना, मुसाफिर को बू अली सीना ने नसीहत करते हुए कहा। मुसाफिर को ये हो सकता है गलत हो, ठीक है, यानी कि ये जो है वो है मशकूब होगा यहाँ पर, ठीक है, यानी कि मुसाफिर तो ख़ुद बू अली सीना थे, ठीक है, मुसाफिर तो ख़ुद बू अली सीना थे, तो वो कहते हैं कि मुसा मशकूब को बू अली सीना ने नसीहत करते हुए कहा है, ठीक है, यहाँ मशकू हम मुसाफिर नहीं पढ़ेंगे बल्कि मशकूब पढ़ेंगे, ठीक है, कि मशकूब को बू अली सीना ने नसीहत करते हुए कहा, मेरी ज़िंदगी गरीबों और मोहताजों के लिए वक्फ़ है, वक्फ़ है यानी कि ख़र्च है, ठीक है। इल्म और अक़ल सोने से नहीं ख़रीदे जा सकते। बिल्कुल हकीकत बात है कि इल्म और अक़ल पैसे से सोने से नहीं ख़रीदे जा सकते। बू अली सीना पुराने ज़माने, अब ये बू अली सीना के बारे में बताते हैं कि बू अली सीना पुराने ज़माने के मशहूर हकीम और साइंसदां थे। साइंसदां यानी कि साइंस जानने वाले थे। उनका पूरा नाम बू अली हुसैन बिन अब्दुल्ला बुखारी था। बाईस साल की उम्र में सीरत सैर सियाहत पर निकले, सैर सियाहत पर निकले और दुनिया के खूब सैर की। उन्होंने बहुत सी किताबें लिखी जिनमें शिफा और इशारात और कानून ज़्यादा मशहूर हैं। इन किताबों के तर्जमे दुनिया, तर्जमे यानी ट्रांसलेशन दुनिया की कई ज़बानों में हो चुके हैं। तमाम बड़े साइंसदानों यानी कि जो और लोग हैं जो बहुत ज़्यादा साइंस को जानते हैं, ठीक है, तो कहते हैं तमाम यानी कि सारे के सारे बड़े साइंसदानों और तबीबों, तबीब हम कहते हैं ये तबीब की जमा है, तबीबों यानी कि डॉक्टर, ठीक है, तब ये जमा है तबीब की। तबीबों ने इन किताबों से फ़ायदा उठाया है, यानी कि जो बू अली सीना की जो किताबें हैं उनसे बड़े बड़े जो साइंसदां थे उन्होंने और बड़े बड़े डॉक्टरों ने भी उससे फ़ायदा, उनकी किताबों से फ़ायदा उठाया है, ठीक है। ये थी आपकी लालच की कहानी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। जब तक के लिए बाय, खुदा हाफिज़, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।